गाइस, कैसे हो आप सब? वेल this is Satish और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपके Fundamental of Computer के MCQs सीरीज का set number second. Okay, so this is the set number second of your Fundamental of Computer topic, isn't it? तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में आप डिस्कस किए थे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और first of all wanna say thanks to all of you. आप लोगों के कमेंट देखे मैंने, बड़ा अच्छा लगा यार। सिंपल सी बात यह है कि कमेंट से और कुछ नहीं, ये मोटिवेशन मिलती है। देखो मेरे हिसाब से nobody is perfect in this world, simply, okay. And when you appreciate someone for the work, then obviously that person try to put up more hard work on that so that he can you know make you feel better next time. So that's a, that's the most important thing which I want. Okay, so thank you so much for giving that response to me especially. Okay, तो चलिए आज हम सेट नंबर सेकंड की बात करते हैं और जितने भी क्वेश्चंस मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, ये क्वेश्चंस लास्ट जो वीडियो में हमने डिस्कस किए थे वो मैंने इंटरनेट से उठाए थे इंपॉर्टेंट, और आज की वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं वो मैंने बुक से उठाए हैं। ओके, और uh, मेरा मेन ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चंस आप लोगों को करवाऊंगा, और मेरा मैक्सिमम क्वेश्चन करवाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि जितना हो सके मैं क्वेश्चन से रूबरू आप लोगों को करवा सकूं, क्योंकि आपका जितना भी कंप्यूटर का सिलेबस है, बिलीव में इतना आपका मतलब टॉपिक पढ़ने से क्लियर नहीं होगा जितने MCQs पढ़ने से होगा, क्योंकि MCQs में जो लैंग्वेज होती है वो थोड़ी ट्रिकी होती है, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी होती है। तो जब बंदा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करता है तो उससे चीज़ें ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाती हैं। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के MCQ set number two की, और specially from your topic fundamental of computers. और हम बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किए होंगे, मतलब लास्ट जैसे वीडियोस में हमने डिस्कस किए होंगे, लेकिन जो क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं वो मैं बोलता जाऊंगा, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देते जाओगे। ओके, आप खुद भी मेरे साथ अब करोगे काम, सो that कि मुझे लगे कि कितने बच्चे सीरियस हैं इसके लिए पर्टिकुलर। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। और फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, so you all know what it mean. Okay, computer क्या है, कल भी हमने पढ़ा था, आज भी इसमें है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग सारे मुझे कमेंट में बताओगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखोगे। सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो है कि a dash is an electronic device जो डाटा को प्रोसेस करती है और उस डाटा को कन्वर्ट करती है इंफॉर्मेशन में। भैया इसका भी आंसर आप सभी जानते हो, ठीक है। देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको, चीज़ों को एनालाइज करना। देखिए आंसर सेम होंगे, ठीक है, लेकिन इनकी लैंग्वेज देखना यार, कभी किसी ने सोचा होगा, मतलब जब भी आप कभी थ्योरी पढ़ते हो तो ऐसी चीज़ें जब जो आप क्वेश्चंस में देखते हो ना एक्चुअली, और जब आप थ्योरी पढ़ते हो दोनों में बड़ा डिफरेंस होता है। थ्योरी जब हम पढ़ते हैं तो सीधा सीधा दिया होता है, और क्वेश्चंस में मैंने हमेशा अक्सर कहा है कि कंप्यूटर में साइंटिफिक लैंग्वेज यूज़ होती है, थोड़ी ट्रिकी लैंग्वेज यूज़ होती है, just to manipulate your mind, so that कि सेम सेम चीज़ें आप लोगों के सामने रख दी जाती हैं कि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन भी आंसर आप लोग मुझे दोगे क्योंकि मुझे पता है आप लोगों को इसका आंसर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में है dash is processed in information by computer processor. Okay, dash हमने मतलब यहाँ पे फिलअप करना है कि आ, क्या किस चीज़ पे प्रोसेस होता है, ठीक है, कंप्यूटर के किस चीज़ पे प्रोसेस होता है और प्रोसेस होने के बाद वो एक इंफॉर्मेशन के रूप में हमारे सामने आती है, ठीक है। तो वो क्या मतलब कंप्यूटर प्रोसेसर के द्वारा किस चीज़ पे प्रोसेस किया जाता है और वो इंफॉर्मेशन की फॉर्म में हमारे सामने आती है। आपको मैंने कल भी बताया था कि डाटा जो है, डाटा क्या है, data is a raw raw information, okay, मतलब अनऑर्गेनाइज्ड इंफॉर्मेशन है ये, सॉरी वेट, अनऑर्गेनाइज्ड मतलब जो ऑर्गेनाइज्ड नहीं होती, ठीक है। तो जब हम जब हम उस डाटा को कंप्यूटर में इंसर्ट करते हैं अपने इनपुट डिवाइसेस के थ्रू, उसके ऊपर प्रोसेसिंग होती है एंड आफ्टर that एक इंफॉर्मेशन आउटपुट डिवाइसेस के थ्रू हमारे सामने आती है, ओके। तो इसका आंसर तो अब आपको मैंने इंडायरेक्टली दे ही दिया, इसका जो आंसर है that is data, okay. So अब बात करते हैं हम आगे अपने फोर्थ वाले क्वेश्चंस की, और फोर्थ वाले क्वेश्चन में पूछा है कि एटीएम क्या है, आप सभी जानते हो, इसका भी आप आंसर दोगे। देखो first question, second question, fourth question, ये चार क्वेश्चन जिनके आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में दोगे। थर्ड का मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं हम लोग अपने फिफ्थ वाले क्वेश्चन की, ओके। फिफ्थ वाले क्वेश्चन में क्या है कि डाटा प्रोसेसिंग का मीनिंग क्या है। Meaning of data processing is, जो भी डाटा है, जो भी डाटा की प्रोसेसिंग होती है उसका मतलब क्या है my dear, okay. तो अभी जस्ट मैंने डिस्कस किया आपके सामने कि जब भी कभी डाटा पे प्रोसेसिंग होती है तो भैया वो आप हमारे सामने एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में क्या आता है, इंफॉर्मेशन जनरेट होती है।
होती है ना इंफॉर्मेशन जनरेट। तो इसका जो आंसर है वो रहेगा preparing information for business use, isn't it? Clear हो गया? मतलब कि एक इंफॉर्मेशन को प्रिपेयर करना, डाटा पे जब प्रोसेसिंग होती है उसका, उसका, उसका मीनिंग क्या है कि इंफॉर्मेशन को प्रिपेयर करना है कि उसको बिजनेस यूज़ के लिए लेके आए। अब ज़रूरी नहीं है कि बिजनेस यूज़ के लिए, क्योंकि computer तो हर फील्ड में यूज़ होता है, एजुकेशनल फील्ड में भी यूज़ होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में भी यूज़ होता है, टेक्निकल फील्ड में भी, okay, hospitalise and researching and everywhere. But यहाँ पर उन्होंने पर्टिकुलर यूज़ किया, चलो बिजनेस यूज़ के लिए। बिजनेस मीन्स, देखो बिजनेस डजेंट मीन कि सिर्फ बिजनेस पर्टिकुलर मतलब है यहाँ पे। बिजनेस का मतलब आप कोई भी काम कर रहे हो, ओके, यहाँ पर एनी वर्क आप लोग चूज कर सकते हो, ओके, बट मेन यहाँ इंफॉर्मेशन से ही आपको पता लग जाना चाहिए इसका मीनिंग, इजंट इट। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स के। छठवें क्वेश्चन में कहा है कि part of CPU which coordinate all functions of computer and other component. ये क्वेश्चन मैंने आपको कल आई थिंक दो बार समझाया था, ओके, मैंने दो बार समझाया था और बहुत अच्छे से समझाया था कि आपका जो सीपीयू है, सीपीयू, ओके, सीपीयू है, तीन कंपोनेंट्स है उसमें, ALU, CU, MU, isn't it? Okay, आपको पता होगा कि आ, मैंने बताया था। और यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि ऐसा कौन सा पार्ट है सीपीयू का जो कोऑर्डिनेट करता है सभी फंक्शंस के computer के। सीधा सीधा आंसर है इसका कंट्रोल यूनिट, कुछ नहीं देखना, सीधा सीधा आंसर है इसका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, seventh question, data going to computer is called. कि जो डाटा है बेसिकली हम लोग जो computer में डाटा डालते हैं, जो जाता है, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, इसका जो मतलब ऑपरेट बोलते हैं उसको, एल्गोरिथम बोलते हैं, कैलकुलेशन, फ्लोइंग चार्ट या इनपुट, उसको क्या बोलते हैं? तो इसका आंसर है इनपुट। मतलब जब भी आप computer में डाटा डालते हो, मतलब क्या कर रहे हो आप, computer में कुछ इनपुट कर रहे हो ना, मतलब कुछ इंसर्ट कर रहे हो, और इंसर्ट मीन्स इनपुट, इनपुट डालोगे तो आपको आउटपुट मिलेगा वहां से। Okay, so this the answer of this question is input. Okay, next question है आपका क्वेश्चन नंबर एट्थ। क्वेश्चन नंबर एट्थ में पूछा है input is modified into output by. मतलब जो आपका इनपुट uh, है वो मॉडिफाई होता है किसमें, आउटपुट में, इजंट इट? तो किसके थ्रू होता है, who is responsible for that? मतलब कौन सा ऐसा पार्ट है भैया जो इनपुट को आउटपुट में चेंज करता है? आप सभी जानते हैं कि हम लोग इनपुट डालते हैं, उसके बाद क्या होता है, सिंपल प्रोसेसिंग होती है भाई। और जब प्रोसेसिंग होती है तो कहाँ होती है? सीपीयू में होती है। जब प्रोसेसिंग होती है सीपीयू के बाद उसमें आउटपुट दिखता है, आउटपुट आपके सामने आता है। तो सिंपल सा आंसर है इसका, what? CPU. CPU is answer of this question. Okay, isn't it? I hope you understand जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर अपने नाइन्थ की। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में पूछा गया है कि कंप्यूटर के जो फंक्शंस हैं, ठीक है, मतलब नीचे जितने भी आपको ये सारे जो ऑप्शंस दिए गए हैं, इन इनमें से सॉरी इनमें से कौन सा करैक्टरिस्टिक्स नहीं है या फंक्शन नहीं है कंप्यूटर का। ओके, तो अब यहाँ से आपको एक चीज़ पता लगी होगी कि भैया इसके फंक्शन और करैक्टरिस्टिक्स पढ़ना इंपॉर्टेंट है, राइट। तो क्वेश्चन से ये भी क्लियर हो जाता है कि हमें कौन सी चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना है, कौन सी नहीं। ओके, तो इसका अगर मैं आंसर देखूं तो इसका आंसर क्या है? देखिए कंप्यूटर में क्या-क्या होता है। कंप्यूटर में डाटा कलेक्शन होती है, स्टोरेज भी होता है, प्रोसेसिंग भी होता है, आउटपुट भी आता है, ठीक है। अगर हम करैक्टरिस्टिक्स और मेन फंक्शन की बात करें तो इसमें एक चीज़ है, ठीक है, छोड़ के, तो वो है इसका data copy. Okay, you can say this is not in the characteristics of what? Computer. Okay, तो ये वाला इसका आंसर है। ओके, अब my dear बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की, और क्वेश्चन नंबर टेंथ में पूछा गया है what is called data in computer. Computer में डाटा को क्या कहा जाता है? ओके, सिंपल, मतलब कि आपको मैंने बताया था कि डाटा जो है वो तीन तरह का होता है, इजंट it? मतलब कि आ, जब हम पढ़ रहे थे फर्स्ट वाला टॉपिक, सेकंड वाले में मैंने बताया था कि डाटा जो है वो तीन तरह से होता है, नंबर फॉर्म में होता है, अल्फ़ाबेटिकल फॉर्म में होता है और अल्फ़ा न्यूमेरिकल फॉर्म में होता है। मतलब ये नंबर में आपका वन टू थ्री फोर आ गया, इसमें आपका ए बी सी आ गई, छोटी भी और बड़ी भी, ठीक है। और अल्फ़ा न्यूमेरिकल में होता है मतलब सिंबल्स भी आ रहे हैं, नंबर भी आ रहे हैं, अल्फ़ाबेटिकल भी आ रहे हैं, मतलब in short you can say passwords, sorry passwords को यहाँ पर आप एग्जाम्पल तौर पर रख सकते हो। तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो डाटा है कंप्यूटर में, ओके, तो उसको क्या कहा जाता है? सिंपल सी बात है, मतलब कोई एक इंफॉर्मेशन जिसमें नंबर और सिंबल्स हो उसको कहा जाता है। ओके, तो डी वाला जो है, टेंथ का जो डी वाला पार्ट है, this is the answer of this question. Okay, मतलब अब सिंपल हम लोग नंबर तो नहीं ना क्या, सिर्फ नंबर तो है नहीं है, उसमें सिंबल भी है। यहाँ सिर्फ नंबर कहा गया है, यहाँ पर सिम मतलब सिर्फ और सिर्फ सिंबल कहा गया है, यहाँ इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड। ओके, तो इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड तो मेन वो है ना कि आ, मतलब हम सिंपल इसको इंफॉर्मेशन है ना कह सकते हैं सीधे ही, क्योंकि इंफॉर्मेशन हम जनरली कब कहते हैं, इंफॉर्मेशन कहते हैं कि जब हम उस पर प्रोसेस हो गए एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में कोई चीज़ हमारे सामने आती है बिल्कुल क्लियरली जो हमारे यूजेज के लिए होती है उसको इन्फॉर्मेशन कहते हैं। अब सीधा सीधा ये तो सिंगल सिंगल हो गया ना, ये तो रहेंगे ही नहीं, तो इसका आंसर तो यही है ना फिर, information containing symbol and number and symbols. Okay, जिसमें नंबर्स भी हो सिंबल भी हो, जो वो जो इन्फॉर्मेशन होती है उसे हम लोग कहते हैं data in computer form. Next question है आपका कि इंफॉर्मेशन इन computer. पहले हमने डाटा के बारे में पढ़ा कि डाटा को क्या कहते हैं computer में, अब क्वेश्चन है कि इंफॉर्मेशन जो है computer में उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर है that is stored data. Okay, इसका जो आंसर that is stored data. अब बात यह है कि इंफॉर्मेशन इन computer की अगर हम बात करें तो इंफॉर्मेशन कहाँ पे आती है, एंड पॉइंट में आती है, ठीक है, एंड पॉइंट में आती है ना। देखो ये चीज़ें तो सीधी सीधा कि दिखे, ये तो है ही नहीं है इनके, क्योंकि डाटा नंबर सिंबल ये सारे तो डाटा के ही हैं, ठीक है। अब ये इसका आंसर नहीं है, तो सीधा सीधा बात है आती है यहीं पे कि स्टोर्ड डाटा जो है। अब आप बोलोगे कि यार स्टोर्ड डाटा किस तरह से, अब देखो आप सभी को पता है कि जब भी कभी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन मैंने कहा था कि प्रोसेसिंग होती है डाटा के ऊपर जो हम इंसर्ट करते हैं, और जब प्रोसेसिंग हो रही होती है उस पॉइंट पे जो आपका डाटा है जिसके ऊपर प्रोसेसिंग हो रही है वो ऑब्वियसली कहाँ पे स्टोर होता है, कुछ टाइम के लिए स्टोर होता है ना, स्टोर रुकेगा कहीं पे तो ही तो उसके ऊपर इंफॉर्मेशन सॉरी प्रोसेस होगा, और वो जो स्टोर्ड होती है वो होती है आपकी एमयू मेमोरी यूनिट में फॉर सम टाइम, जब तक उसके ऊपर इंफॉर्मेशन मतलब उसके ऊपर प्रोसेसिंग हो रही है थ्रू ए एल यू या सी you, okay whatever. तो इसलिए इसका स्टोर्ड जो डाटा है वो इसका आंसर है, ठीक है। तो मतलब पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन एंड पॉइंट पे नहीं बताया इन्होंने, उससे एक स्टेप बैक जब उस पर प्रोसेसिंग हो रही होती है और वो स्टोर होता है आपके मेमोरी यूनिट में, तो वो यहाँ पर बताया हुआ ऑप्शन में, तो इसलिए ये इसका आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि which is a part of computer. नीचे जितने भी चीज़ें आपको दी गई हैं उनमें से computer का पार्ट आपको बताना है। भैया सामने दिख रहा है, इसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दोगे मुझे। नेक्स्ट बात है थर्टीएथ क्वेश्चन की, थर्टीन क्वेश्चन की, ईडीपी का आपको फुल फॉर्म बताना है। ओके, ये जो है ईडीपी, इसकी फुल फॉर्म आपको बताना है। तो इसकी फुल फॉर्म भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। देखो मैं एक चीज़ बताऊं, मैं आ, मुझे बताने में कोई इश्यू नहीं है, मैं बता दूं आपको, बट मुझे आप लोगों की प्रेजेंस चाहिए। ओके, आप लोगों की प्रेजेंस चाहिए, आप लोग मतलब आप प्रेजेंस शो करोगे निकालोगे, सर्च आउट करोगे तो ही चीज़ें आपके सामने क्लियर अप होंगी। देखिए जब हम कोई चीज़ सुनते हैं ना तो हम we say that it's very simple and easy, okay, but finally when we go to implement and to learn about all that things by ourself, then obviously वो थोड़ा टफ हो जाता है, थोड़ा इजी हो जाता है। So I just want that you people also participate in this work so that कि things get stored permanently in your mind. Okay, I hope you understand. तो इजी है इसका, कोई ज़्यादा, चलिए इसका आंसर जो है वो मैं आपको खुद ही दे देता हूँ, ठीक है। इसका आंसर आपका इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। ओके, ये तो हो नहीं सकता data part, pers-, data personal, data power. अब मैंने इसका आंसर इसलिए दिया क्योंकि ऑलरेडी आपको दो चार आंसर ऊपर देने हैं, तो मैंने इसका जो आंसर है ये, ये वाला इसका आंसर है फुल फॉर्म। नेक्स्ट है आपका कि सीपीयू स्टैंड्स फॉर, सीपीयू किस चीज़ के लिए आ, मतलब काम में आता है। ओके, तो मतलब इसका अगर मैं ऑप्शन नंबर वन की बात करूं, क्या है my dear, कि cover processing unit, processing unit को कवर करना। ऑब्वियसली कवर तो ये करता नहीं है बेचारा। उसके बाद है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अच्छा सॉरी, मैं इट्स मिस्टेक एक्चुअली, यहाँ पर उन्होंने फुल फॉर्म के बारे में पूछा, सॉरी सॉरी ओके। यहाँ पर उन्होंने पूछा कि सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है। आप सभी जानते हो यार, इसका कुछ खास पॉश नहीं है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका फुल फॉर्म है। वहीं पे नेक्स्ट एएलयू की बात की है, एएलयू की फुल फॉर्म क्या है आप सभी जानते हैं। इसका, इसका जो आंसर है, सॉरी, इसका जो आंसर है that is arithmetical logical unit. ये जो क्वेश्चन है my dear यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग सिक्सटीन क्वेश्चन की। तो यहाँ पे पूछा गया है कि which of these is CPU. नीचे दिए गए जितने भी वर्ड्स हैं इनमें से सीपीयू कौन सा है। ओके, तो इसका आंसर है आपका चिप। ओके, मैंने आपको कहा था ना कि चिप, लॉजिकल चिप, चिप को भी हम सीपीयू कहते हैं। So you can say, you can think it is the another name of CPU. Okay, तो अगर आपके सामने चिप वर्ड का यूज़ हो रहा है या दिया है एंड uh, साथ में आपको पूछा गया है कि which of these is CPU, तो चिप जो रहेगा वो उसका आंसर होगा। ओके, तो अब बढ़ते हैं अपने सेवनटीन क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे लिखा है कि basic operation done by computer is, तो बेसिक ऑपरेशन जो हैं computer में वो किसके द्वारा कंप्लीट किए जाते हैं। ओके, तो इसका जो आंसर है, इसके आंसर की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली ये जितने भी चीज़ें हैं ये सारे के सारे computer में हेल्प करते हैं आ, जब भी कभी उसमें डाटा डालते हैं और उसके ऊपर ऑपरेशन या प्रोसेसिंग होती है, ठीक है। मतलब arithmetical logical operation, data storage भी रहता है, ठीक है, होता है। तो इसलिए इसका जो आंसर है that is D, all, मतलब ऊपर वाले जितने भी है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग अपने 18 के क्वेश्चन की, और यहाँ पे पूछा गया है dash is called brain of computer. सारे जानते हो भाई साहब आप क्या है computer का ब्रेन। ओके, अब यहाँ पर क्वेश्चन है 19 क्वेश्चन में कि which of these establish link between B D U and keyboard. Okay, आप लोग इस बी यू डी की फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। ओके, फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे नीचे पूछा गया है कि आ, मतलब कि नीचे जितने भी दिए गए नाम हैं उनमें से कौन सा वीडियो एंड कीबोर्ड के बीच में लिंक जो है वो एस्टेब्लिश करता है। ओके, तो इसका जो आंसर है दैट इज सी, क्या सीपीयू, इजंट इट। तो अब हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। बीसवें क्वेश्चन में है कि which part of computer is used for calculating and comparing. भैया कल आपको मैंने तीन बार बताया ये, ठीक है, तो इसका आंसर भी आप लोग दोगे, ठीक है। इसका आंसर सामने दिख रहा है, बस मेरी लाइन के नीचे, ये आंसर भी आप लोग मुझे दोगे। ओके सो गाइज ये थे आपके पार्ट सेकंड, सेट नंबर सेकंड के फंडामेंटल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चंस देखिए हम लोग करते रहेंगे, नो प्रॉब्लम, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना कम है। Okay, so see you again the next video with other important questions. Okay, so till then take care, bye. और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताना कि सेशन कैसा था। ओके, बिकॉज मैं आपके कमेंट पढ़ता हूँ यार। Okay, all right, bye, take care.